है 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 अधियों दोस्तों मैं अपनी परिवार सक्सेश फिक्स में बहुत स्वागत करता हूं तो आज हम टॉप 20 सीरिज का नेक्ट पार्ट पढ़ने वाले हैं क्या टॉप 20 सीरिज का आज हम नेक्स्ट पार्ट पढ़ने वाले हैं और अभी तक हमने कई पार्ट पढ़ लिए हैं तो मेरे साब से आपने अगर देखे होंगे टॉप 20 सीरिज के यहीं टॉप 20 कोस्टन होते हैं उसमें और आपने देखे होंगे तो आपको बहुत जाना पसंद आये होंगे मेरे साब से तो आज का 1 कोश्टन है आपके स्कीन पर आप से स्वल्व करें तो क्या है आपकेस और आपने अब हमारे चेनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो स्प्रेयब कर दीजे और विडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजे और हँआ अपने दोस्तों के साथ सेर्वी कर दीजए थे-डोस्तो आ ये शुरू करते हैं आज का फर्श्ट पोस्छन है आजका फर्श्ट पोस्छन हिए आपके पास अरुण चक्रवादी ब्याज की 4% बारसिक दर पर 65-100 रुपए उल्हार लेता है यानी की अरुण का principle कीतना हो गया? 65-100 रुपए कितना हो गया? 65-100 हो गया तो दो बइस का चक्रवादी ब्याज क्या होगा? तो क्या होगा तो आपको पता है कि रेट उनने के तिन दी है चार परसेंट कितने दी है चार परसेंट और ती याने की टाइम हमारे पास कितना दिया हुआ है तो एक तो जे होती है इस मेतड से हम कर सकते है इस मेतड से इसकी बेल्यू रख देगे तो हमारे पास क्या आजाएगा हमारे पास amount यानी की मिस्त धन आजाएगा ठीक है तो दो आई देखते हैं ये बराबर क्या होगा P की value कितनी है हमारे पास 65 P की value हमारे पास कितनी है 65 और 1 प्लस 4 बटा 100 इंटू 2 यहीं power 2 ठीक है तो आज से solve करेंगे । कितना आजए कि 25 यहीं आई आई छक़ शकवेस बटा है 26 बटा तो क्यतना है समें तो कितना आजएगा Pier overarching 50 अब कितना बचा है आपके पास पंद्रा बचा तो पच्ची छिक्कार देर सो तो आप फिर से पांस तीसे स्वल्व करेंगे तो 25 पांच तो आपको पता होगा 26 गुणा 26 कितना होता है 266 गुणा 22 बचा पांच कितना है अब अगर हम इसका मल्टिप्लाई करेंगे 266 में 52 गा तो क्या होगा 6 दो चिक्का बारा दूसात्य चक्दा एक पंद्रा बारा एक तेरा तो अब पांच एक तीस कितना होता है तो पांच एक तीस एक सो बावन कितना होगे 25 एक सो बावन में आगर हम फांच का डवायड करेंजे तो कितनी हो जाया गा 57 35 आप कितना होगा एक है तो जीरो हो जागा फिर 5 पंद्रा अब कितना पांच आपको दिख नहां हो फिर्ट वह तो जीरो जाया गा और अब कितना भी सो जाया पांच ओके 20 तो आपके पास कितना आगा सत्तर तीस पॉंट फोर यानि कि आपके पास इसका दी ओक्षन इसकरेक्ट अंशर हो जागा लेकिन ए मैकना आमारी फॉड़ी लंडी है अगर ऐसे हम थोड़ा स्वाट ट्रेक्स से करना चाहेंगे कैसे हम से करेंगे से किसे करेंगे आई देखते हैं तो 100 की बहुत जाड़ा सरव होने वाली है तो क्या स्वाट रेक बहुत जाड़ा सरव होने वाली है तो देखिए तो आप क्या करेंगें आपको पता होगा चार पर्चेंट बरावर होता है यादने की मूल या प्रेंसिपल मानलेजी मूल होता है परेंगे मूल मानलेजी की मूल जो होता है नीचे बस में पास प्रेंसिपल में करना क्या होता है प्रेंसिपल मानलेजी मीतंट निवाता है आपको तो आपको कितना दिया है ? अब आपको कितना दिया 625 समाना के principle हो गया और 626 के amount हो गया तो अब कितना हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 625 बराबर कितना हो जाएगा सब्सक्वार, तोि क्तितना प्रिभर सब्सक्राइब ओलत कुल बजाये तो हुद्पर रिखशने सूखुणाव है, तो यह सल्ब करेंगी तो अब करेंगी तों पांच से कटेंगे तो पांच वाल आएगा और आपको पता था कि अब हमने इसे इधर से सॉल्व कर लिया था याने कि बावन गुणा चेतर और पिछली वार हमने शॉल्व कर लिया था तो आप जाना जाना सॉल्व करेगा इस बिजी से इसे कि आपको इससे थोड़ा पता चाहिए और इसमें कोई फॉर्मूला की लिए जिरुवत नहीं पढ़ती है दोस्तों समझ में आ गया होगा तो आइँ दीखते हैं नेस्ट जो आपकी स्कीन पर है एस सेकेंड नंबर कोश्चन आपकी स्कीन पर अफिशन शॉल्व करें और हमारी कमेंट वोर्प्सम उसका अंसर दीजीए। जो व्ल्वन को इसकेंड नंबर कोश्चन का और हाँ लाइक कर लिए ठीक है तो सेकंड नमर कुष्टन क्या है आपके पास आपके पास है श्री एक दोकां दर फल खरीद दे और बेच दे समय और तोल तोल्बड़ी करता है कितने करके 15% की गरवाड़ी करता है कितना 15% लिए खरीदने में की और 15% की उतने बिचने में तॉल्मे में कर दी तो धोकारदर ही करता है तो उसका कुल लाव प्रिक्तिशत कितना हुआ इसमें एक ट्रिक होती है 2X बरावर प्लस X स्क्वार अपॉन 100 परसेंट किलिए उसको कितनी होती है परसेंट होती है तो आप इस बिजी से करोगे तो इसमें क्या करना पड़ता है जे ट्रिक दब लगती है तो दोनों जगा बरावर वैल्य दीर होती है ठीक है दोस्तों तो क्या दोनों जगा बरावर वैल्य यानिकी 15% कि उसने कितने ही में कर ली पहले कर ली तो अब क्या जाएगा आपके पास तो मेरे साब से याद तक आप दिक्कत नहीं होने चाहिए यानि कोई प्रावलाम नहीं होने चाहिए तो पंदर होनी 30 प्लस 15 कोण 15 कतना होता है 200 पत्चीस होता है 200 पत्चीस बटा सो क्लिए तो अब आप देखिए जिएगा अब हम 100 पाइसे में डिवाइड करेंगे तो मेरे पास कितना है 30 प्लस 2 दसंबल दो पांच कितना 30 प्लस यानि 30 प्लस 2.25 यानि कि 32.25 कितना है 32.25 यानि कि आपके पास C option इस करेक्ट अंसर हो जाएगा 2nd number question का तो मेरे के साब से आपको पुछे समय में आगया होगो इसना कुछ था नहीं ऐसे की द्वारत समझाए जाए जाएगा तो इसमें आपको क्या दिया रखना है कि अगर एक जासी value दोनों जागा दी रहती है तो आपको क्या 2x प्लस x square अपन 100% करना है ठीक दोस्तों तो लिए साब से आपको समय आगया होगा तो आई अप देखते हैं 30 and 3 number question आपकी screen पर है जल्दी से जल्दी गए ठीक जोस्तों 3 number question क्या है आपकी screen पर आप जल्दी बताएगा कि 3 number question है आपके पास रेटी साधा ब्याज की दर से 6% बार्शक दर पर यानि कि रेट हमारी कितनी होई 6% क्लियर जोस्तों तो रेट हमारी पास कितनी होई 6% पर 600 रोपर उजार लेती है यानि कि प्रेंसिपल से कितना होई 600 रोपर क्लियर जोस्तों तो 4 वर्स बाद यानि कि T हमारी पास 4 हो गया यानि 4 years हो जागा क्लियर जोस्तों तो अब उनने क्या कहा तो 4 वर्स बाद रेट चुकता करने के लिए कितना होगा यानि कि आपके पास amount पुचा है कितना amount पुचा है क्योंसे प्रेंसिपल अपर्पर्रामे क्या interest मलेगा lub तो आप़ कता होगा यह फहीं कितना होता है PRT ahon 100 क्योंसतो प्रते पाund 100 एक तो यह तो जो कुस्मा dauert वहीं क्या प्रेंसिपल आपके पास 600 रुपय दिया हुआ है और रेट यादि 6% दी हुई है और ताइम यादि आपके पास 4 वर्स दिया हुआ है अपना नहीं दो यू कर जाएंगे कितना होगा 24 गुणा 6 तो आप 6चे का 6चे का चार वर्स दिया चुक्ता करने के लिए से कितना भुक्तान करना होगा तो आपको पता है कि अमांट बराबर प्रैंसी प्लस प्लस यादि सिंपल इंट्रेस्ट होता है यादि कि 600 प्लस कितना करें कि 144 यादि कि अमारे पास अब उसे कितना चुक्ता करना होगा कितना देना होगा 744 रुपए यानि कि D option correct transfer हो जागा 3 number question का मेरे साब से यहां तक भी आपको समझ में आ गया होगा और अगर हम इसे द्वारत देखेंगे यानि कि अगर आपको question यानि इसका आपको SI बराबर खरूना नहीं आता है समझ में है तो आप क्या करोगे सीधी कर लिजिए SI बराबर 80% कर लिजिए क्या 80% तो 80% का मतलब क्या होगा 80% का मतलब आपको पता ही होगा अगर आपको percentage समझ में नहीं आती है तो आप हमारी playlist में जाएगा और percentage हम करवा रहे हैं तो आप उसे समझ लिजिएगा जो और आप उसे पड़ लेंगे तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगी कि percentage हमारी होती क्या है तो अब 80% तो आप यानिकी 6 और 4 क्यों हमारी पास रेट कितनी दी है 6 और time कितना दी है 4 और अपना 100 क्लियर तो आप क्या हो जाएगा आपके पास 24 बटा सो अब आपको पता होगा 24 परसेंट या पर आप इसे क्या लेख सकते हो 24 परसेंट तो आपको पता है कि 24 परसेंट जी हमारी पास क्या 100 परसेंट और 24 परसेंट और हो जा रहा है तो अब अगर आप 600 का 124 परसेंट निकालेंगे तो आपके पास क्या डारेक्ट आ रहा है किले उसको आप कर लिजी 6 24 चैनल दूनी 12 बारा बारा और दूर 14 एक हासिल 6 कमचे एक साथ तो आपके पास कितना रहा है डारेक्ट 244 आज़ा है इतने कि आपको फॉर्मुला और अमांट आपको कोई अब आप यह नहीं करना पड़ेगा यह बराबर P प्लस SI तो आपको मेरे साबसे तो आगर आप करिएगा तो 80% करके करिएगा के लिए तो आप 80% करके कर सकते हैं तो मेरे साबसे आपके लिए बहुत इच्छर आएगा यानि कि धर नमर का आपकर डियोशन आ गया था तो मेरे साबसे आपको जे भी समझ में आ गया होगा तो आए देखते हैं next question phone number question आपकी screen पर है आप उसे solve करेएगा तो आप उसे solve करें और हमारी टर्मेंट बोक्स मुस्का अंसर दें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सस्कार नहीं किया है तो दोस्तो सस्क्राइब कर लो जिससे की in future में हम कुछ भी पढ़ाते हैं हम कुछ सब्सक्राइब कर रहे हैं कि आपको कुछ अच्छा ही दे सकारे जो क्या अच्छा न we armies by थ्याक्री आपको पता ही कि engp तो आई देखते हैं तो नमर कोश्चन आपके पास है कि तीन मिनिट 20 सेकंड के लिए टेली फॉन का बिल कितना बादा है 35.50 परीस है यानि कि 3 मिनिट अगर हम सेकंड हो बदलेंगे तो कितना हो जागा 60 का इसन मुठिप्लाई करना पढ़ेगा तूर 20 सेकंड फील की 10 그렇죠 यानि कि एक सो अठापके अपके पास कितना जागा 200 गां ये तो तीन मिनिट के लिए आपके इपकी अपके पास कितना आगया, 200 सेकंड तो दू सेकंड आपके पास कितने के बराबर हो रहा तो पांच बुना साथ कर लीजिए प्लस तीस सेकंड कर लीजिए कितना पड़ेगा तो आपको पता है कि 200 सेकंड बराबर कितना है 200 सेकंड बराबर कितना है 200 सेकंड बराबर है हमारी पास केतना केंथे 50 सो तीन सो अब पर आपके लिए पूंच तो तेन सो उपर आप कर लिए आपके तो अब अगर हम देखा जाए तो अब आप क्या करोगे इदर से पांस से डिवाइड कर लेजे तो पांस से करेंगे तो आप क्या करेंगे तो आपके पास यहां पर कितना अब आप क्या करोगे अब चालिस से तो डिवाइड कर लीजिए या पर चार से कर दीजिए चार ज़िए पन क्या क्या लेख सकते है चार ज़िए फ़िए तो कितना थेंगे अब चार पंचे बीज विए अब तीन बचा तो 34 होगा आप के तरह पास तो आपके पास तो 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 नहीं तो आप एपको पता होगा यहां पर आपके पास दस बचाएंगे तुमारी पास कितना जाएगा अठावन दसमला पास साथ 58.57 तो आपके पास 57 कर लीज़ दिये या फिर आपके पास 58.6 आ जाएगा क्यों आ जाएगा क्योंकि यहाँ पर वेल्लू कितनी 5 से बड़ी होती है यानि 6 से बड़ी होती है तो आपके पास 58.6 आ जाएगा यानि कि आपके पास 2 ऑप्शन इस करेक्ट का अंसर हो जाए कितनी गा फोर नम्मर का आपके पास दी आपको समझ में आ गया होगा तो आई अब देखते हैं आपके स्कील पर है आप उसे सॉल्व करें और हमारी कमेंड वक्षिन उसका अंसर दें के लिए रूस्तों है तो आपको समय नहीं आया है तो आप वीडियो को थोड़ा पीशे करके देख सकते हो तो द्वारा से हो जाए आपके पास क्योंकि इन सवाला में ऐसा है नहीं कि करता है कि अगर मुझे दोवारा समझाना है तो मैं अपनी एसाब से आपको समझाते ही जा रहा हूं और हम आपको सभी से इसकी प्रेपेरिंग करनी है आप या फिर गुरुपडी की तो आप रेगुनर क्लास लेते रहे बिना मिस्की होई क्योंकि अगर जिस दिन आपने ए आपको समझ में नहीं आना है तो आप अब लगातार प्रेपेरिंग करते रहे तो तो आप क्या है आपके पास प्रसाद को कोई रखती है उसने क्रम साँ किसा था 2 km पर आवर कितनी दो किलो मिटर पर आवर और और 6 किलो मिटर पर आवर कि उसने क्या कि है कोई है दूरी है उसे तय किया इतनी स्पीड से किल लिए उसको चार से चलने ते हुए समान दूरियां तय करते हैं तो हमने क्या मानली, ना क्या रिखकता है, एक से क्या हैए दूरी हमारे पास, एक से दोस्तों उसे इतनी दूरी करने में काथ सिर्णी को से यसे यह ग conquered टे लिख बटा riches यह 7d katsa करते हैं अहुत आपको पता हुआ जो बरावर्द दूरी बटा समय होता है फिले अव Hmm thisshave करेंगे तो क्या जाएगा समय बराबर, B 2017 सब्सक्राइब तो क्या जाएगा याणे इस सर ने खलिए किया हमारे पास कितने दिया है प्लस एक सबसे पहले अगर दिया है तो अब अगर हम घंटे में बदलने के लिए अगर हम घंटे में घंटे में बदलने के लिए 60 से भाग देंगे तो यह आपर क्या आवर आजाएगा तो आएज देखते हैं अगरा क्योंगी आपकी जो स्पीड है वो किलोमीटर परावर में दी होई है अगर मीटर पर सेकंड में दी होती तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती दोस्तों ठीक है आपको दिख रहा होगा तो उसने दूरी तूटल कितनी की है दूरी क्याशाय की दूरी तय कही है फिर कितनी टूरी तय किया ऑद गई कि प्रसाद है उसन Лог क्रं सहा टो किलोमीटर परावर झूर क्लो कोई क्लोमीटर पर कर से समान दूरियां तय की है तो इसने कितने में की थी तो आपको पता है समय वरावर टाइम वरावर क्या होता है समय वरावर दूरी आपको समझ में आ गया होगा तो आए देखते हैं और आपको पसंद आ रही है तो आप इसे लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए अगर आप पहली बार हो और रहगुलर है तो कोई से कहने वाली बात ही नहीं होती आप इतनी तो आपके पास सिक्स श्क्राइब करें और आपको से अवागूज क्यों हूं देखोगे में आया हुआ हुआ है तो आपको कितना अच्छे से पढ़ाई करिए और आपको टैंसर लेने कोई बात नहीं हम आपको कोस्ट करवा देंगे जब तक आपका पेपर होगा अब बस एक बार विश्वास करें देख लिजे तो क्या दिया है आपके पास 3, 3, 5, 7, 8, 8, 8, 8, तीनवार 8 है फिर आपके पास क्या है 9, 11, 12, और 12 अब इन नहीं क्या कह दिया इन आकड़ों की मार्दिका है यानि मीन यानि इनका मार्दिका इसकी ज्याद करनी है क्लिए तो है अब आपको पता होगा इनम्हें सबसे पहले एक तो बड़ीया स्ट्रेप ऑफ होती है क्या जितने अप्षाः हैं जितने अंख हमें दें हुई हैं उने आप सबसे पहले क्या गिल लेजिएगा तो क्या एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और अब उनने क्या मद्धिका हो जाएगी क्या हो जाएगी तो आपके पास क्या हो जाएगा इसका नहीं करना होता है तो सबसे पहले आप उसे लाइन में लगातार किरम में उसे लगाना पड़ता है और उसके बाद आपको गिरना पड़ता है है तो अब होता है यह जो और इसमें तो आपके पास कितना आठ ही आपके पास आया तो अगर आपको इसे रेंटम ली गिल दीजिए और आप उनका बीच में बीच का आप गिलने का बीच में होगी वो संक्या आपका अंसर हो जाया के लिए हो तो आपको समया गया हो तो आई देखते हैं नेस्ट कोश्चन सेवन नमबर कोश्चन आपके स्कीन पर है आप से स्ट्रॉल करें और कमेंट बॉक्स में उस्तार अंसर दें ठीक है जोस्तो और हमें बताएगा जरूर कि हमारी क्लास कैसी लगी अगर अच्छी लगत क्याओ का अनुपाद यह निकी रेश्यों कितना बंड टू है तो आपको पता है मासा क्या होता है जो हमें इसका सबसे बड़ा है येएश्ट काम फेक्टर होता है तो आपको पता है कि मासा कैनल आप इसे कर्मासा निकाल कर देखेंगे तो पूरा पूरा भाग चला जाता है वह आपका मासा यानि की हाइस्ट कॉमन फेक्टर हो जाता है तो आपके पास कितनी आगी 16 और 32 आपके पास संख्याय आगई तो अब इनका युक्ति आपके साफ से वाग फास के तो आपके साफ से 32 होना चाहिए तो आपका क्या कि आपके स्कूल का अब्र वह जाता है पर आपके पार जो यह नम्मर कोश्चन नहीं को अच्छा कोश्चन है और मैं उसे आपको ब्रुकुर शॉर्ट प्रेक्षिर कर आपको सिर्म 10 सेकंड लगेंगे करने के लिए यतना बड़ा कोश्चन आपको देख रहा होगा इतना बड़ा कोश्चन जिस आपको कितने 10 सेकंड लगेंगे 10 सेकंड क्या दिया है विजिया एक दूरी को पैदल दोड़कर बापस चुरुआती इस्तान पर आने में तो इस दूरी को उसे कितने लड़ी समाए नो गंटा यान की 9 अवर 50 मिनेट यान की कितने 50 मिनेट रगें के लिए वस्तों तो अब उन्हें क्या कहा है कि दोनों और से राष्टा पैदल अलब वह दोनों रास्ता है यानि कि इदर से भी वह क्या पैदल जाए कि वह इदर से भी पैदल आता है तो आपको कि वह कितना समय लेता है बारा गंटे 20 मिनिट का समय लगता हैं तो आप माल लों तो इसने क्या कहा जाता है पता है इसंद क्या दिया है आपको आपको क्या दिया है, पता है आपको, एक दोड़कार और एक पैदल, तो अब आपको पता है, कि जिए क्या दोनों तरब का, तो अगर हम इसका दुगना कर देंगे, तो आपको पता चाल जाएगा, इसका अगर हम दुगना कर देंगे, क्या दोगना कर देंगे, तो क्या होग तो आपको पता है कि एक घंटा बना लेती है कितना साथ मिनट चले आए एक घंटा चले जाएगा तो यहाँ पर कितना चारीश होजएगा यह किसमें प्लस हो जाएगा तो आपको क्या अगया इसमें क्या आगया आपके पास दो तो पैदल और दो बार कर आएक तो और तो आपको पता है डोगा तो आपको पी यह तो अगर्वधी है और टोनने करते आके और हमेसमें से सामय बाइस बाइस मेंस इंधा एगर तकफ टोगए कि दोड़कर बाइस उन्मेड Ex 15 12 2011 दोड़कर गारे कि हम इसे माइस करेंगे कि क्वाहने पास की हाएगा सिर्फ दोड़कर जाने और दोड़तार आने का समय बचेएगा कि लिए तो ट्वाई देखते हैं 20 मिनिट कितना 20 मिनिट और 19 में से 12 हो जाएगा तो कितना जाएगा सेवन आवर्स यानि कि आपके पास कितना गया साथ गांटा 20 मिनिट में दौड़तार जाएगा भी और दौड़तार आ भी जाएगा के लिए तो मेरे सब सेया तक आपको समझ में आ गया होगा कि नहीं आया है तो आई दौबार देख लीजिए आप उन्ने कहा था क्या कि एक जाए जाने कि आठी कितना जानता है तो अगर हम इसका दोगना कर देंगे दो बार पैदल कर दोट कर दोड़को हुजाएगा के लिए दोगना कर देंगा 29 अब गॉल्टा 40 अगर 12 गंट को सीमय से तो आपको पता है फिर दो बड़को हमारा माइनस हो जाएगा दोड़कर भी बचेगा तो कितना वह भाइन ही साथ में अब मेरे साथ से आपको समझ में आ गया हूँ आप इसे अपने साथ से जल्दी करते जियुक्त कर सब्सक्राइब तो आपको पता है तो आई देखते हैं नाए नमर कोश्चन वह आपके स्कीन बने आपको जल्दी से चौल करें और हमें बताएं ठीक है तो आईए अप्सुरू करते हैं अब मेरे साब से आपको समझ में आने लगा हो और आपको बहुत अच्छी लगने लगे लिए क्लास कि मुझे तो प्राणियों बहुत मजा आ रहा है इन कोश्चनों में तो आपके पास आप स्कीन पर जल्दी उसका सौल करें और हमें उसका अंसर दें क्या है किसी लंब वर् है में वहित नच grilled कि में मैं सेंटी मीटर हुआ है इस ल्गन के लिए का गजिए को लंब ट्रवर्त्यव बेलन का आई अच्छन क्या होता है पाई आर उसक्वार्ण अच्छ एलाद स्का कैस एसिकन भी नंच्छन फ्रया कितना होता है πει क्यान श्काल माओ कर दोश्क वे सब्सक्राइब करते हैं में पास दो दी है तो आई आप से सौल करते हैं तो क्या होगा कितना पास 44 गुणा 4 कर लिजिए सरल पढ़ेगा 44 गुणा 4 बटा साथ यानि कि आपके पास 9 नमर का बी ऑप्शन इस करेक्ट आंसर हो जाएगा और 8 नमर का कुश्चन आपके पास था तो इसका कितना आंसर आया था मैंने बता नहीं पाया था साथ गन का 20 में तो कुछ था यह नहीं बस आपको फर्मूला याद होना चाहिए था और आप इसे सौल कर दें बहुत ही जल्दी तो तो आए देखते हैं और आपके स्कीन पर आप जल्दी सौल करें और इसका कमेंट बॉक्स में आसका आंसर में तो आपके पास आप से जल्दी सौल करें दोस्तों तो 10 नमर कोशन है आपके पास बहुत यहां साथ है कुछ ही नहीं इसमें क्या किया है तो प्रेंट फाइफ इसके उपर क्या अमार पास बार दिया हुआ है क्लिए उतों का सही वेंजग क्या होगा तो आपको पता है तू आपको क्या होगा फाइफ सिक्स अपॉन नाइफ बार जितनी पार होता है उतनी अपनी नीशे आ जाते हैं क्लिए तो तूहारी पास केतना दो सही पन बठा निन्यानवे यानि की इसमें तो कुछ थाई नहीं ठीक है और यसे कोशन पूछे जाते हैं आज भी देख लिए ठीक है यानि कि दो अब तो दो चाट चाहे दिन में और अपने दो जाए निस की कुछिन करवाएंगे तो आए हुए है तो इस आपके बोर्ड पर है आपके स्कीन पर है आपके लिए सॉल करें कि अब आपके तो आपके दो मिट तो खाई जाएगा और मैं बता हमाँगा ना आप कि दस ने में कर लोगे सर्फ कितने दस सेगेंड में तुट एक बस्तू को चार परसेंट तथा आठ परसेंट लाप पर बेचने पर मिले विक्रे मूल्यों में तीन रुपे का अंतर है तो दोनों विक्रे मूल्यों का अनुपात बताएं कुछ भी नहीं करना है ना आपको रहते देखना है आपको रिपरना है क्या एक तो चार परसेंट ठीक है और आपको चार पर सेंट अथा पर परसेंट से परसेंट हमारी कैंसर हो जाएगी तब क्या होचा एक सो चार अनुपात एक सो आठ कितना अब हम इसे चार से ड़ाड़ करेंगे तो कितना कि अब आपके पास कितना आगया 26 अनुपात 27 कितना 26 अनुपात 27 यानि की कि अधियर नंबर करते हैं इतना अंतर निकालते फिर बुस्त के पास आप उसके बाद क्राइम मूल निकालते फिर निकालते फिर धोनों का निकालते तो आपके दो और तीन मिट्स आराम से ख़व जाते तो आप ऐसे करिएगा आपको कोई टेंसल लेने आपको से अक्षाई ख़वाद के पाद को कॉष्टिन है 11 नीम्मर कोशन ठाप में 3 इस बार्वान आ पराओ मर कॉष्टिन आपके पास है अकसे आप से जौन पेरे आपको ऑपोश्चन का दिया है कि यह पानी के टैंक में दो च्छिट रहें को आट मिनेट में पहले हैं कि इतना आठ मिनेट में खाली करता है और दूसरा चितर अकेला टैंक को यहीं कि बी माल लेते हैं अब क्या करने पड़ेगा देखिए अब हम क्या खरेंगे आपको दिख रहा होगा एक करना 8 मिनिट में और बी करना 12 में तो आपको क्या करने पड़ेगा कितना जाएंगे तो इसकी अब कितना करेंगे तो यानि कि अब कितना कर रही एक बार में तीन दो पांच प्लस दो कितना जाएगा पांच और टोटल कितना करना 24 करना एक बार में कितना कर रहे हैं एक मिनिट में कितना 5 खाली करना उसे कितना करना 24 तो क्या आजाएगा 24 बटा पांच आउसी सॉल्व करेंगे तो 5 चो के 20 और 4 बटा 5 5 तो चार सही चार बटा 5 आ जाएगा इतने मिनिट में और दो एक साथ करेंगे तो इतने मिनिट में खाली कर देंगे कि लिए दोस्तूं तो इप समन्झ में आ गया होगा तो कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए वाई तो जब देखते हैं तर्टी नमर कोश्चन का इसे की पर आपके स्कीन पर आपका कमेंट बोक्स का अंसर दें रिकर सो तो 13 नमर यानि तेरवा नमर कोशन है आप उसका जल्दी से आंसर दीजिए क्या जल्दी से अंसर दीजिए दोस्तों आप कुछ भी नहीं नहीं होने हैं कि नियुक्त व्राष्टाय क्या है तो सेंटीमीटर त्रज्जा यादी तेज दीए हैं डेजिए 2 सेंटीमीटर क्या होगा क्या होता है भूर पाई यार स्कॉर क्या होता है प्रष्टी क्या होता है बढ़ सक प्रष्टी सित पर्ष्टी ज्सब्ण कहिंगत लीचे गोले इक की प्रुस्टी चेली वेल्यो रखते गुणा पाई की वेल्वी कितने हुथ है बाइस बटा साथ और आर हमारी पास करता है दो गुणा दो किलिए रहा दोस्तों 22 चोब एठाथी गुणा चार बटा साथ यानिकी तराड़ बत्तिस तराड़ बत्तिस और तीन पैंतेस यानिकी कि 352 बता सात यानिकी सी ओप्सन करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका क्या थर्टीन नंबर का सी ओप्सन इस क्रेक्ट आनसर हो जाएगा के लिए दोस्तों कि और तो मेरे साथ से यह कुश्चन में कोशी भी नहीं था द्वारे से सम्झाने वाला तो मेरे साथ आपको समने में आ लिया होगा फ्राइद देखते नेक्स्सक्रण फोर्टें नमर कोश्चन आपके स्कीन पार आप जल्दी से उसका जवाब दें तो पता इसलिए अभी अगर मैं सवार सलव कोश्चन कराने का एक ही वो है कि आपको थोड़ा क्या हो जाए आप थोड़ा करने लगे फिर हम थोड़े हाई लेवर के पूश्चन देख पर हम एक तरवी किलास रखा करेंगे कि दो दिन हमारे नॉर्मल कोश्चन आएंगे दो आपके पास आपकी स्कीन पर आप उसे सौल करेंगा और बताइए क्रमेंट बॉक्स में उसका आंसर क्या है बहुत ही तरव कोश्चन आपको कहीं पर भी नहीं मिलेगा मेरे दोस्तों तो क्या है हमारे पास एक परीक्सामें एक बिद्यारती है उसने 25 में से ही कितने प्रतिशत तो आपको पता होगा कि जिसमें से लाने होते हैं उतनी कर लेते हैं तो जितने हम लाते हैं उसे उपर रखते हैं और जितने हैं तो नीचे रखते हैं और पर से उसका ग्रांव कर लेते हैं तो 25 चौक है 100 और 21 चौक है 84 नहीं तो इसने की चौक नमर का दी आपसमें इस करेक्ट आज़ोगा तो इस बिद्यारती में कितने 84% अंध अर्जित की हैं तो जी कोशन तो कुछ थाई नहीं काई देखते हैं 15 नमर कोशन आपके स्कीन पर आपके से जल्दी से सॉल्व करें अब हमारे का टाइम कम बचा हुआ है क्योंकि आपके दिक्रावा ताइम पचास मिनिट होने वारे हैं हमारे हमारे तो 15 नमर कोशन हमारे पास कितना स्री राम 14 रुपे में 14,000 रुपे में निवेश करता है और परीपकता पर उसे कुल कितनी रासी प्राप्त होगी उसने यह धन रासी कितने 6 महीने के लिए दी है और 20% बार्सक चगवर्दी ब्याज की दर पर निवेश की है और ब्याज तिमाई सहीं यह थो तो आपके पास क्या प्रेंसिपल कितना दिया हमारे पास 14,000 कोई टेंसन लेने वाई बार नहीं है और क्राइन कितना दिया है 6 महीने कितने 6 महीने के लिए रहो 6 मन्त कितने 6 मन्त दी है और रेट कितनी दी है आपको पता होगा अब आपको पता है तिमाही ब्याज दे मिन निवेश करता है तिमाही ब्याज सही मुझेत पर तिमाही तीन महीना का एक होगा तो च्छे महीं में कितने दो बन जाएंगे तो टाइम हमारे कितना दो हो जाएंगे और कितना तिमाई ही है तो हम क्या करते हैं तिमाई दी होती है तो 4 से भाग देते हैं और पांच परसंट को लह दो पर देखिएका पांच परसंट को मूल मूल रहता है मूल बेल्यू रहती है और इस 20 पर 5% कितना एक मिला तो अब आपको क्या होगा है यहाई कि हम इंटरेस्ट मान लीजे आप कितना इंटरेस्ट ब्याज को आपके पास कितना 20 प्रेंसिपल है और 21 अमाउंट है क्योंकि अगर आपको पता है ब्याज एक का मिला और प्रेंसिपल में आगर हम ब्याज को एड कर देते हैं तो हमारे पास अमाउंट यानि की मिस धर आना आता है तो आप ऐसे देख लिजिए गाँ तो क्या होगा 21 और आपको कतने पूटान दिया हुआ है तो हम क्या 20 और 21 अब इसे गुणा तर लेते हैं अपस हैं 20 गुणा 20 गुणा 20 गुणा 241 क्लिए दिक्कत भूनी नहीं चाहिए यादर कोई टेंसल नहीं हो चाहिए अब हमारे पास प्रेंसिपल कितना है यहाँ पर प जाएगए तो अब चाहर सोभ व्रहाएं उत्क्तर ह स्यपल मुणा इसेलों कितना है तो 4 बरावर क्या होगा चार ती अबारा दो गचा चार पंचे इन दीस तो आपके पास पांच तीन चार पांच एक पंद्रा चार सो पेंधेस आयागा कितना पंद्रा चार सो पेंधेस याने कि B option is correct answer तो मेरे साब से आपको यह समन में आ गया वह इसमें कोई बात ही नहीं ती द्वास आने आने वादी का तो आई देखते हम नेस्ट कोशन habrang आपके स्कीन पर है कि कमेंट बक्स हों प्रवाइब भी नहीं तो सिक्स्टीन नमर कोश्चन है आपके पास एक बिद्याराय में 200 बिद्यारती है कुल स्तुदेंट्स कितनी है कोलु स्तुदेंट्स आपके पास dh 200 जिन मैं से दो बकाष बंप लड़की है तो अब आपको देख रहा होगा कि कुल हमारे पांस कितने हैं पांस है और दो हमारे कितने पांस में से दू लड़के हैं तो लड़की हैं कितनी हो जाएगी हमारे पास 3 हो जाएगी तो कितने हैं 200 अगर एक की बेल्यू निकालना चाहें कुमारे पांस थे तो पांस चोग और 20 कितने तो एक बनाबर 40 तो तीन बनाबर कितना हुआ लड़कियां हमारे पास कितनी है एक सब्सक्राइब कोई समझाने वाली बात नहीं है यह बहुत ही नौर्मार कोश्चन है ठेवस्तो पाई दिखते हैं नेक्स्ट कोश्चन 17 नंबर कोश्चन आपकी स्कीम पर है आपकी जन्दी से सौल्ड पर है क्या है 17 नंबर कोश्चन 17 नंबर कोश्चन हमारे पास है क्या है मंचु एक बस को 15 परसेंट हानी पर 17,000 रुपे में बेश देती है कितने 17,000 रुपे में बेश देती है और बद 15 परसेंट लाब पाने के लिए इस इस बद को किस मूल पर बेशन पड़ेगा और अगर आप सुन लीजिए इसमें और आप इसे बेसिक मेथड से करेंगे न तो आपके 3 मिन्ट तो आपको कहीं नहीं गए खर्ष हो नहीं है मैं करांगा आपकी सब्सक्राइब तो आपको पता है कि टूटल कितना होता है 100 परसेंट कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए तो जब उसे पता है कितने 15 परसेंट की हान्यू होई अगर इस में से हम 15 माइनस करेंगे और पस कितना 85 परसेंट कितने 17,000 के वरावद दिया है कि यह कितनी के वरावद दिया होगा 15,000 परसेंट कोई दिक्कत नहीं होने चाहिए यह तक अब आप से पूंचा है 15 परसेंट का लाव लेंगे तो कितना होचेगा 115 परसेंट के लिए निगालना है तो क्या 17,000 परसेंट का लाव चाहिए होगा मन्जु को तो उस बस को उसे 23,000 रुपे में बेचना पड़ेगा यानि की 17 नमर का यह ओप्सन इस करेंट का अंसर हो जाएगा मेरे दोस्तों तो आई अब देखते हैं राय करने से होता कुछ नहीं है बस होता इतना सा है कि हम थोड़े मॉटिवेट होते हैं और आपको कुछ अच्छा देने के लिए सूचते हैं हर वार ठीक है एक नमर कोश्चन आपके पास आपकी स्ट्रीन कर राजिस विसाल से धुगना अच्छा कार करता है राजिस विसा को अच्छा करम शारी है तो यानि कि दो दो दोनों मिल जाते हैं तो तो दोनों मिल जाते हैं तो तीन हो जाएगा तो अ अब क्या दिया है तो बिसाल अकेलर बिसाल एक है तो यह कितने में करेगा 28 गुणा तीन है यानि कि आठ तीयाच च्वाविश दू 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 आठ यानि विसार अकिलाव से उसक्त च्वाविश दू दू करते है तो मेरे साथ से यहां तक आपको समझ में आ गया होगा ने वे उमीद करता हूं तो आप आप आई देख दाब नेक्स कोशन देए हैं नाइन नमर निस नमर कोश्चन आपके स्कीन पर है आप से चल्दी से सोल करें कमें बाक्न आपको इस तो ग्या है तो 19 नम्मर कोश्चन है 19 नममर कोश्चन है आपके पास 18 आदमी एक जहाज के मोडल को साथ दिनों में बनाते हैं यानि कि 18 आदमी एक जहाज का मोडल है साथ दिनोर बनाते ही कि इएक आदमी कितने में बनाएगा साथ गुणा अठारा किलिए दोस्तों तो अब क्या रिया पकलिए पंकर आदमी से कितने में बनाइगे तो 55 बरावर साथ गुणा अठारा quyता 15 तीन से काठे में न दो छे वार जाएगे या फिर आप कहले जिए कितना आ पांच आठ चालीस दसमलब दो बचा तो आठ दसमलब चार यानि कि पांच दसमलब चार में यानि कि इसका डी ऑप्षन इसका रहत आंसर हो जाएगा तो इसमें कुछ भी सावाल में कुछ भी नहीं था बिलकुत सवाल था तो आजी देखते हैं बीस नमर कोश्चन ऑर एक व्यक्ष्चन आपके एक्जाम में अंडेज परसेंट मिलेगा इससे रिएट जे नहीं क्या कि जु तो रखा मिले गए तीन सो साथ वटे थीटा और थीटा की वैल्यू आपको पता है तुम क्या गरेंगे तीन सो साथ वटा दस यानि कि उसकी कितनी वाई भुजाएं उम्ही चातिस भुजाएं यानि कि ट्वंटी नमर कर डियोप्शन कोष्टन अगर आपने जे कोष्टन पढ़ा नहीं होगा त और जिसने पढ़न लिया होगा तो दो सब्सक्राइब देखके यह की सब्सक्राइब नहीं किया है कुछ नहीं जा रहा है कुछ सीखिए लोगे कुछ अच्छा और कुछ और हां बैल आइकन दवा दी जिससे कि अगर मैं कोई भी क्लांस लेता हूं कभी भी या हमारी कोई लेती है तो आपके पास बैल बैल आइकन दबावगे तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचेगा और आप बिन्ना मिस्की हुए सीख पाहूं कि तो मैं आसा करता हूं आपने चुब मैंने बोला है वह आपने कर दिया होगा तो आज के लिए बस इतना ही धनवाद करता हूं